तो हेलो भाई लोग, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं यहाँ पर चार Dual Bass 1500 वाट वाले और यहाँ पर जाइफर लैब्स का Z6 amplifier के साथ अगर हम कंप्लीट बेस सेटअप बनाना चाहते हैं तो आज के डेट में इसका प्राइस कितना जाएगा, मतलब कि 2023 लास्ट में इसका प्राइस कितना होने वाला है। अगर आप इस टाइप का बेस बनाना चाहते हैं लाइव प्रोग्राम के लिए या फिर डीजे प्रोग्राम के लिए अगर आप बनाना चाहते हैं, डीजे के लिए बनाना चाहते हैं, तो आप इस वाले वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको काफ़ी हेल्पफुल होगा। साथ ही साथ जो है आपको काफ़ी नॉलेज भी मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम सारे डिटेल्स बात करेंगे, कैबिनेट का प्राइस कितना होगा, साथ में ऑडियो टोन का जो स्पीकर है इसमें वो कितने वाट का, मतलब पंद्रह सौ वाट का है ही, तो इसका प्राइस कितना होगा स्पीकर का, तो सभी का अलग अलग प्राइस हम इस वाले वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सो यहाँ पर एक भाई का कमेंट है, वो आप पढ़ लेना वीडियो को पॉज करके। फिलहाल हम बढ़ते हैं वीडियो के आगे, क्योंकि टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करेंगे। सो जैसा कि हम बात करेंगे यहाँ पर जाइफर लैब्स की तरफ एम्पलीफायर जो है Z6 यहाँ पर एम्पलीफायर है और साथ ही साथ पंद्रह सौ वाट का बेस हमारा है। तो भाई का कमेंट ये है कि चार Dual Bass, तो यहाँ पर हम चार Dual Bass का प्राइस और यहाँ पर दो Z6 का प्राइस हम आज के वीडियो में निकालने वाले हैं। तो जैसे कि हम बात करेंगे यहाँ पर बेस स्पीकर के ऊपर, तो बेस स्पीकर हमारे पास रहने वाला है ऑडियो टोन का टी बी डब्ल्यू हंड्रेड, जो कि आप जानते हैं टी बी डब्ल्यू हंड्रेड पंद्रह सौ वाट का स्पीकर होता है, चार इंच वॉइस कॉइल में आता है और काफ़ी अच्छा स्पीकर है। लाइव प्रोग्राम में काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है, प्लस डीजे में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं पंच के लिए, लॉन्ग थ्रो पंच के लिए आप इस स्पीकर को यूज़ कर सकते हैं। स्पीकर का प्राइस के बारे में बात करेंगे तो स्पीकर का प्राइस है तेरह हज़ार रुपये का एक स्पीकर, मतलब लगभग चार पाँच सौ रुपये कम ज़्यादा हो सकता है। तो तेरह हज़ार अप्रोक्स आप पकड़ के चलिए, तेरह हज़ार रुपये का एक स्पीकर है। और आपको लेने हैं यहाँ पर दो Dual Bass में लगाने के लिए चार स्पीकर। फिलहाल हम यहाँ पर दो Dual Bass का प्राइस निकाल रहे हैं, आप चार Dual Bass का प्राइस निकाल सकते हैं। तो जैसे कि आप दो Dual Bass के लिए निकालना चाहते हैं तो आपको चार स्पीकर चाहिए। चार स्पीकर का प्राइस होता है बावन हज़ार रुपये। साथ में हमें चाहिए दो पीस डुअल कैबिनेट, जो कि हम यूज़ करने वाले हैं फ्रंट कैबिनेट, जिससे कि आपको काफ़ी अच्छा खासा लॉन्ग थ्रो, काफ़ी अच्छा पंच मिल जाए। तो आप यहाँ पर फ्रंट यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा रहेगा इस स्पीकर के साथ। और यहाँ पर दो Dual Bass फ्रंट जो कैबिनेट आता है उसका प्राइस अगर हम बात करेंगे तो लगभग आपको काफ़ी अच्छा क्वालिटी का आप लेते हैं, मीडियम क्वालिटी का, तो आपको लगभग तीस हज़ार रुपया जोड़ी जो है काफ़ी क्वालिटी वाला मिल जाएगा, मतलब काफ़ी अच्छा क्वालिटी वाला मिल जाएगा। अगर आप मीडियम क्वालिटी का लेना चाहते हैं तो आपको लगभग आप मान के चलिए कि बीस से बाईस पच्चीस हज़ार के आसपास में जो है आपको मिल जाता है। काफ़ी अच्छे क्वालिटी का पच्चीस हज़ार रुपये में आपको दो डुअल कैबिनेट मिल जाता है। लेकिन हमने यहाँ पर काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पर कैबिनेट, मतलब काफ़ी अच्छा क्वालिटी वाला तीस हज़ार रुपये में हमने यहाँ पर दो डुअल कैबिनेट आपका मिल जाता है। तो अगर हम प्राइस कैलकुलेशन करेंगे, प्राइस अगर जोड़ते हैं तो कितना प्राइस निकलता है, तो जैसे कि हम यहाँ पर दो डुअल बेस हमारा जो कैबिनेट है वो तीस हज़ार रुपये का है और यहाँ पर चार स्पीकर है जो कि बावन हज़ार रुपये का है। तो टोटल बयासी हज़ार रुपये का ये जो हमारा दो डुअल बेस है, मतलब इसे हम दो डुअल बेस बोल सकते हैं या फिर चार बेस भी हम इसे बोल सकते हैं। तो कुछ इस टाइप से, क्योंकि अगर हम इसके सिंगल में बनाते तो हमारा चार सिंगल बेस बन जाता और ये दो डुअल बेस हो जाता है। तो लगभग बयासी हज़ार रुपये में कंप्लीट ये वाला बेस बन जाएगा। ऐसे ही आपको बयासी हज़ार रुपया और लगेगा जो कि आपका चार डुअल बेस हो जाएगा। कुल मिलाकर के आपका चार डुअल बेस में लग जाएगा बयासी हज़ार प्लस बयासी हज़ार, आठ दूना सोलह, मतलब एक लाख चौंसठ हज़ार रुपया आपका चार डुअल बेस बन जाएगा, काफ़ी अच्छा क्वालिटी वाला। और यहीं अगर हम बात करते हैं एम्पलीफायर, तो आपका एम्पलीफायर यहाँ पर कमेंट के ऊपर हमने ले रखा है ज़ाइफर लैब्स का Z6 amplifier, जो कि काफ़ी जाना माना पॉपुलर एम्पलीफायर है। और ये एम्पलीफायर काफ़ी अच्छा है इस स्पीकर के लिए, काफ़ी अच्छा आपको पंच, काफ़ी अच्छा साउंड, आपको काफ़ी अच्छा बेस मिल जाएगा। तो यहाँ पर इस एम्पलीफायर का जो प्राइस है वो Z6 एक एम्पलीफायर का प्राइस पचासी हज़ार रुपये आपको देखने को मिल जाता है। पचासी हज़ार रुपये का ऐसे दो एम्पलीफायर आपको लेना पड़ेगा, जो कि आपका प्राइस यहाँ पर लग जाता है लगभग एक लाख सत्तर हज़ार रुपये। तो एक लाख सत्तर हज़ार रुपये का आपका दो एम्पलीफायर लेना पड़ेगा। टोटल प्राइस अगर हम कैलकुलेशन करेंगे, कैलकुलेट करेंगे कि हमारा प्राइस कितना निकल जाता है, तो यहाँ पर अप्रोक्सीमेटली आपका प्राइस निकल जाता है तीन लाख चौंतीस हज़ार रुपये अप्रोक्स प्राइस, मतलब दो Z6 amplifier plus यहाँ पर पंद्रह सौ वाट के आठ स्पीकर, चार डुअल कैबिनेट, तो कुल मिलाकर के यहाँ पर तीन लाख चौंतीस हज़ार रुपये में ये वाला सेटअप आपका आठ बेस का सेटअप बन जाता है। मतलब कि चार डुअल बेस का एम्पलीफायर के साथ यहाँ पर निकल के आ जाएगा प्राइस। और ये अभी फ़िलहाल रिसेंटली प्राइस मैंने आपको बताया है, आने वाले समय में प्राइस चेंज हो सकता है, प्राइस बढ़ सकता है, कम तो नहीं होगा। आप जानते हैं कि कभी भी प्राइस साउंड वगैरह, बेस वगैरह, एम्पलीफायर वगैरह का कभी भी कम नहीं हुआ है। प्राइस जहाँ तक कि बढ़ा है एक हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, तो आगे चल आगे आने वाले समय में आपको प्राइस जो है वो ज़्यादा भी देखने को मिल सकता है। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप कैबिनेट थोड़ा सा मीडियम क्वालिटी का यूज़ करते हैं तो लगभग पाँच से दस हज़ार रुपये आपका बच जाएगा, तो आप मीडियम क्वालिटी का भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आप Z6 वाले अगर एम्पलीफायर में चला रहे हैं तो आप, मैं रिकमेंड करूंगा कि आप लगभग तीस हज़ार रुपये का पेयर वाला कैबिनेट यूज़ करें, जो कि आपको काफ़ी अच्छा एलेंकी बोल्ट्स वाला आपको कैबिनेट मिल जाएगा, जो कि 18 या उन्नीस, उन्नीस एम एम का प्लाई में रहने वाला है, जो कि काफ़ी अच्छे क्वालिटी का आप लेंगे। तो चलिए फिर आज के वीडियो में बस इतना ही। यहाँ पर हमने चार डुअल बेस प्लस यहाँ पर दो एम्पलीफायर जो कि काफ़ी ब्रांडेड एम्पलीफायर है और काफ़ी अच्छा एम्पलीफायर है। तो इस टाइप के सेटअप आप अपने सेटअप में इंक्लूड कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा आपका साउंड क्वालिटी इंक्रीज़ हो जाएगा। तो चलिए फिर आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा एंड वीडियो को लाइक Share और चैनल को कीजिएगा Subscribe. आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।